प्रबु प्रसाद चानल में सभी भाई भेनों का स्वागत है आज अद्रक की चिटनी बनाएंगे अद्रक की चिटनी बनाने के लिए जो सामगरी चाहिए पाउ किलो अद्रक को धो के ऐसा काट के लिया है 32 लाल मिर्ची लिया है 50 ग्राम इमली 50 ग्राम गोड़ 50 ग्राम ओईल स्वाद अनुसार नमक राई मेथी का पाउडर दो स्पून हिंग, कड़ी पत्ता, राई अभी कड़ाई में मिर्ची डाल रही हूँ इसको बून लेंगे थोड़ा सा ओयल डालके एक स्पून ओयल डालके इसको बून देंगे देखिए ऐसा अभी इसको एक प्लेट में निकाल दिया है पहले मिर्ची को थंडा करके मिक्सी में डाल रही हूँ इसको पाउडर कर लेंगे देखिए ऐसा एक प्लेट में निकाल रही हूँ आदा एक ही बार मिक्सी नहीं कर सकते है इसलिए आदा आदा डालेंगे इमली भीगा करके लिया है इसको थोड़ा इमली डाल रही हूँ आदा आदा गुड आदा नमक अद्रक भी आदा डाल रही हूँ इसको नाइस पेस्ट कर लेंगे अभी इस कंडिशन में देखिए ऐसा नाइस पेस्ट करके एक बर्तन में निकाल रही हूँ और बाकी जो आदा रखा है न उसको भी सब मशाला इसमें डाल रही हूँ देखिए इसको भी नाइस पेस्ट कर लिया है अभी एक मोटा वला बर्तन हो या कोकर हो उसमें ओयल डाल रही हूँ ओयल गरम होने के बाद राई, हिंग, कड़ी पत्ता जो पेस्ट करके रखा था न वो इसमें डाल रही हूँ इसको ऐसे ही पकाएंगे बीच बीच में गुमाएंगे मेथी, सरसू, मेथी का पाउदर बेस को पकाएंगे ये दोसा, इडली, चापाती के लिए, चावल के लिए भी बहुत अच्छा होता है देखिए ऐसा, ये 10-15 मिनिट पकाना पड़ता है देखिए इस कंडिशन पर इसको उतारेंगे देखिए अद्रक की चेटनी तयार हो गया है इसको सर्विंग बॉल में निकाल रही हूँ ये अद्रक की चेटनी छे मैना भी अचार जैसा हम यूज कर सकते है बहुत अच्छा होता है अद्रक की चेटनी रेडी